आरे सुनो आरे सुनो तुम बरून शुना हाँ बुल लगते है अब हम दोनों को शादी करने चाहिए हाँ बिलकुन हाँ चलो ठीक है खलो हम लोग चर्च चल के सादी कर लेंगे और फिर हम लोग यहां से इंडिया के लिए टिकेट कता लेंगे फिर दोनों शादी करने चाते हैं चर्च में वहां बहुत धेर सारी भीर थी पिशाली का एक डॉक था वो उसे बहुत ही प्यार करती थी और वो डॉक भी उसे बहुत प्यार करता था वो दोनों प्रिशन में शादी करने गए और और वहां बहुत भीर थी बहुत धेर सारे ल दोस्त भी वहाँ पे आये थे वेशाली भी वहाँ थी और वह दोनों ने शादी कर वरून इंडिया का रहने वाला था और वो लोग अपने घर पहुँच जाते हैं विद्वा मा उनकी आर्थी उतार रही थी और उसकी एक ननन भी थी जो उधर मूँ करके खड़ी थी इसलिए खड़ी थी क्योंकि उसके भाई ने उसे साधी में नहीं बुलाया और वो उधर मूफुला के खड़ी थी और विद्वा मा रोके आरोके बच्चों की आर्थी उतार रही थी अरे बेटा तुमने साधी कर लिया और मुझे बुलाया भी नहीं छोड़ो आज कल के बच्चे तो ऐसे ही हैं नहीं मा नहीं मा ऐसा कुछ नहीं है मैं हाँ अरे आप भी कैसी बात करती हो मा तेरी बेहन को देख कितना कुस्सा है तेरी तैयारी करके पैठी थी अरे बेहना मैं तुझको ट्रीट दे दूगा ना मुझे तुमसे बात नहीं करनी भाई तुम ने धोका दिया इस जाहिर औरत को तुम मेरे घर पे क्यो लेके आए वरुन तमीज नहीं तुमको बात करने की हाँ भाई तुम भी मुझे किसकी वज़े से डाट रहे हो मैं जा रही हूं मा उसकी बेटी उसकी बेटी मुफुला के चली जाती है गाम का गुष्टा कर दिया मेरी बेटी को चालो अंधर आओ तुम दोनो ऐसे उनका स्वागत होता है उन्लों मा का पैर चुते हैं मा बोलती है हर्चो मेरे पास है मा मा उसकी बाहु कमरे में जाती है वरुन जाता उसे कमरा दिखाता है तुम मेरे पीछे आओ अससे ये तुम्हारा कमरा है उन्लों की बातों पे धान मद्दो वो लोग मूँ से बहुत कड़वी है और दिल से बहुत ही नरम है जैसे एक नारियल होता है नहीं नहीं जी मुझे बुरा नहीं लगा नहीं नहीं उन्हों सोजाते हैं क्योंकि धके रहते हैं दोनों सोजाते हैं और नीचे मा बेटी पताने क्या खुश खुश कर लाइट बंद हो जाती है किती अच्छी लड़की मिली थी मुरा स्री लाख लेके हो रही थी हां मा हां मा भाई को भी पता नहीं क्या साधी करने की चल दी थी और इस मनुस से साधी कर ली इसके सरकल देखिए तुपने फिरी में ले आया मेरा पीट हां मा तुम सही कह रही हो मुझे तो लगता है हमें कुछ करना चाहिए जो उसके परशान करेंगे कि यह घर छोड के भाग जाएगी नहीं मा भाई भई भी परशान करने से देखा तुमने कैसे फ़ो हस रही थी उसके परशान करने से घुछ नहीं होंगा मा आते ही देही मेरे लड़के को अपने बस में कड़ ली है डायर मामा, हमें लगता है ना, जब इनका एक साल पुरा हो जाएगा, तब हम इसे मा डालेंगे दूसराई कहली है, इससे तो मैं भी पीछा छुडाना जाती हूँ क्योंकि अभी हम मारेंगे ना मा, तो भाई को सक हो जाएगा हम इसे एक साल तक अच्छे से रहेंगे, अच्छा बेवार करेंगे ताकि हम पर किसी का सक भी ना चाहिए हाँ मा, अच्छा बेटी ऐसे ही बात करके खुब हस्ती है वो तयार होके अपने कमरे में बैट की खिरकी से बाई वरून, वरून बाई और जैसे ही बाई नीचे आती है कमरे से और वर्ल को उसकी बाई बहू बहुत पुझा रही थी और वो भगवान जी के मंदिर में जाके पुझा करती है और वो पुझा करके नीचे ही आती है तभी सास आगे कर मुही, नास पेती, मेरे बैटे को पसा के मजा ले रही है चल जाडू पोझा लगा, पूरा खाम खाना बना चल दी सारे काम खटम कर लेती है, फिर भी सास बोलती है अभी काम तो सुरू हुआ है वा काम करते करते सख जाती है और फिर रात हो फिर उसका पती आ जाता है घर उसका पती घर आ जाता है और दोनों मा बेटी स्कूटी का आवाज सुनते ही बहु से बहुत प्रीम करने लगती है किती प्यारी बहु है मेरी, सारी काम जानती है मुझे तो ऐसी ही बहु चाहिए दे थी बेटा हाँ भाई तुमने भाबी बहुत अच्छी लाई है, भाबी बहुत अच्छी है हेना भाबी और वरुन यह सब देखके खुश हो जाता है और वाच खाना खाते हैं वरुन और शाली उपर कमरे में शोने के लिए चले जाते हैं शोने हैं फीट राज को मा बेटी प्लैन बनाती है आज तो हम बाल बाल बाच गया है हमा मैंने तो किस खुटी की आवाज सुननी इसलिए मैंने तुम्हें बता भी दिया लेकिन इसका जरूर कुशन कुछ करना पड़ेगा मा तुम सही बोल रही हो अब हमें भाबी मैं भाबी नहीं बोल सकती हूं चुड़ा है लौरत को मुझे भी होकर अजलियत थी नहीं लगता है साल बात अब अपनी सास और नहीं की बाते जाने लगे और वो उनसे लड़ाई होती थी अब वो अपने पती को सब बताती थी और वो अब एक साल बात बहुत बदल चुकी थी वो वो अपने सास की ताने सुन-सुन के उनको पलट जवाब देती उसकी मा थोई जुख गई थी, बुड़ी हो गई थी कलमोर काम कर सासो मा, आप जादा मुझे ना बोला करिये मैंने आपको पहले ही बता दिया था वणना धके मार को आपको घर से निकाल दूने आपका मैं सुन-सुन के ठर्च चुकी हूँ आप लोग ने मुझे कितना सताया मैंने एक बार भी अपने पती से नहीं कहा क्यों? क्योंकि मैं आपको अपनी मा मानती हूँ और आप, आप तो मेरी नंद है ना आप तो मेरी नंद है ना भूलिए आपने ऐसा क्यों किया मेरे साथ? बहुत जादा तेरी जवाँ चलने लगी है कल की आई लड़की हमसे बात कर रही है कुछ जानती नहीं है कि सब पंगा ले रही है चल बुढ़िया, चल तुससे क्या मतलब मैं कुछ भी करूँ बस आज ये लास्ट है मैंने पूरा वीडियो बना के रख लिया है बस एक पर घर तो आए बस मैं उन्हें दिखा दूँगी बस एक पर एक घर आए कुछ न कुछ तो इसका करने पड़ेगा आज मा भाबी ने वीडियो बना लिए और भाईया को दिखा देगी इसकी नौबत ही नहीं आएगी इसको भीसते हैं बाबी ममा इसको मैं उपर भीसते हो और तूम इसको ठकेल के मार देते हैं इस लड़की को इसको कामी तमान कर देते हैं आज बाबी बाबी प्लीज मेरा कपला उठा लाईए ना बाबी प्लीज अब मैं यहां से जा रही हूँ भाबी देखिए भाबी मैं आपसे बहुत गलब बेवाद किया मुझे माफ कर दीजे भाबी प्लीज भाबी प्लीज भाबी प्लीज भाबी प्लीज नहीं नहीं तुम उसे माफी मत मागो तुम उसे माफी मत मागो मेरी प्यारी ननत बस मैं तुम्हें बता दे, तुम रो मत मत रो तुम, मुझे अच्छा नहीं लग रहा है भाभी नहीं नहीं, ऐसे नहीं रोते हैं कोई बात नहीं तुमने जोकिया, तुम्हारी नैदानी थी मैं जाती हूं भी छट से कपरा उठालाती हूं क्वा छट से कपरा उताय के नीचे आ रही होती है तभी पीछे नान दा जाती है अरे और वह गिर के मर जाती है और हर जगा खून खून हो जाता है आपार कि अन्हें जाओ लिए जाओ एंचार कि अपार कि अज़ है आंव नब सोम्हालो मापने आपको samaa नहीं बेटा आज नहीं सबादपा होगीूँ। अधर से अरुन आ रहा होता है इस नहीं नहीं रोते रोते दूसरा दिन होगे करी है अर उस्की मिट्टी जननिक ने जाने लगी और वो लड़का उदास रहने लगा अपने कमरे में अकेले रहने लगा और एक दिन उसने उसकी याद में अत्मठ्चा कर ली अपनी उसने फासी लगा लगा लेता है फासी लगा लेता है वो मां आज फिर रोती है ये क्या गिया बेटा तू क्यों मर गया मा मा चिप हो जाँ मुझे बस पर बैटा पर उसकी बेंग बहुत ही खुशती क्योकि उसकी भाई के संपति उसकी होने वाली थी पर एक दिन वरन तो अपने आपत मत्या की था इसलिए उसकी आत्मा नहीं भटकी और वह और वह तो उसकी नंदर ने उसे धकेल के मार दिया था उसकी नंदर में उसे चल्ट से धकेल के मार दिया था कुछ महिने बीच जाते हैं बेटी की मित्यू होने में और वहां उसकी पहु की आत्मा भटकने पर दोनों सास सास और उसकी मा और बेटी बहुत खुश खुश रहने लगे थे और उसकी बेटी का अफैर चल रहा था यह वाज कैसी थी हां मा अम्मा को बेटी नहीं पूशती है अम्मा अकेले रहने लगी अरे बिटा बेटा इधर आओ बिटा पुरा समान गिर जाता है बुढ़ी गिर जाती है नीचे और वह आती है और उसकी बेटी उसे देखने तक भी नहीं आती है एक करम जली मुझे कहां मरा दिया कुछ ओ जाि कुछ और एक कौंन रिख है के हां से बीटा अरे तुम भी आगाे की अंगी नसीब में कौन आपर इस जल्दि दोड़ने दोड़ना रहे थी जल्दी दोड़ने अपने बीटी कि कमरे में चाती है तो रही है क्या अरे ओट क्या गर रही है तू ओट क्या हुआ मा मुझे परशान ना कर जो बट तुम नीचे पेटी सुन बो आ गई कोन आ गया मा क्या तुम भी कोन आ गया मुझे तुम मां बेटी का तो कुछ सम्झ नहीं आ रहा हूं गाता है इंडर कीमारे भाग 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 यहां पर चुडेल का साया मैंने देखा है मा तुम ने उसे भगा दिया तुम ने निहाल को भगा दिया मा तु तू और है मेरे पीछे क्या था मा मा मेरे पीछे क्या था वो दोनों कोने में खड़े होके छुप जाती बिगी बिल्ली बनके वो लोग छुप जाती है मैं आ गई यह कौन भूल रहा तुमने सुना उस करम जरी की आवाज मा अब उसे करम जरी मत बुलो वो चुड़ेल बनेगे वनों खा जाई है और वह उन लोग के सामें आके खड़ी हो जाती है मैं आ गई सास्व मा मैं आ गई माप रहे ही कहां से आ गई मेरे पांगे में बेटी बचाओ मुझे तुननन रानी मुझे तुनने रखा दिया है बोलो ना मैं तुमसे बूछ रही हूं मा मुझे बचा लो माप भाबी माप मुझे माफ कर दो मैं की मेरी तो कोजी बटी बड़ी है मैं कैसे बचाओं मा तू मुझे ऐसा क्यों खेर ही। मुझे बचालो तू अपनी सोच म North यांसे भाग रहे हूँ मा किझां मत जाओ मा मुझे और से वो सब्लिव मा भाग जाते है अपने कमरे में वा उसे खीच की उपहले जाती है दकारे देती है ती हो जाती है मेरी प्यारी सासु मा वो सासु मा के वा उठा के फिक देती है बहार और वो सास दोड़ के भगवान के मंदिन में जाती है है भगवान मुझे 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 बहुत बड़ी गल्पी हो गई मंदिन में घुच जाती है और वो चुड़ा बहार खड़ी रहती है कभी ना कभी तो बाहर आपके पर भगवान आप ये गलत कर रहे हैं अगर मेरी आत्मा और मेरा मन सच्च है तो आप इस बुड़ी औरत को बाहर निकाल दीजिए और भगवान उस बुड़ी औरत को दूर उठा के वो उसे मार देती और खा जाती और उसकी आत्मा को सांती मिल जाती है हमारे कहाने को स्क्राइक करें कमेंट करें और सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें